नमस्कार दोस्तों, SBI Security के Daily Morning Podcast में आपका हर्दिक स्वागत है, आइए देखते हैं कल के बाजार में क्या हुआ, तो कर निफ्टी और सेंसेक दोनों ही positive zone में बंद हुए हैं, जहां पर निफ्टी 89.00 उपा जाकर के बंद हुआ है, वहीं पर सेंसेक में करीब 275.00 के एली हमें देखी और यह 65.931 के लेवल पर क्लोज हुआ, जहां तक broader market की बात है, तो mid cap और small cap index, जो एक mixed trend के साथ में क्लोज हुए हैं, जहां पर nifty mid cap 100 करीब 0.06% उपर बंद हुआ है, वहीं पर nifty small cap index 0.11% जो है नीचे लेते हैं कि सेक्टोरल में कौन-कौन से गेनर से लूजेस रहे हैं, तो अगर मैं BAC sectoral indices के बात करूं तो consumer durable, BAC reality, auto, healthcare, इन सभी indices में कल हमने उच्छाल देखा है, जहां तक consumer durable की बात है, वह 1.3% उपर बंद हुआ है, BAC reality 1.15% उपर बंद हुआ, auto 0.4% उपर बंद हुआ है और healthcare 0.6% उपर बंद हुआ है, अब बात करते हैं sectoral losers की, तो BAC energy 0.85% नीचे बंद हुआ है, टेलिकॉम और capital goods 0.4% और 0.6% नीचे बंद हुआ है, अब बात करते हैं fund flow की, तो cash market में कल FIIs ने 456 करोड रुपे की selling की है, वहीं पर DIs ने 721 करोड रुपे की buying की है, अगर मैं market breath की बात करूं, तो BAC पे 1955 share जो है उपर बंद हुए है, और 1779 share जो है वो नीचे बंद हुए है, तो market breath थोड़ा सा positive zone में ही रहा है, अब बात करते हैं इसी company जो 52 week high और low बनाई है, तो 367 companies ने नया 52 week high बनाया है, उन में से जो company को नाम है, आलकेम लेब, औरो फार्मा, BASF, भारती अटल, CESC, DLF, एक्जारी इंडस्टीज, गोद्रिज प्रॉपर्टी, ICICIGI, अबेरा रियालेटी, पाउर फिरनेंस कॉपरेशन, सोभा, लिमिटेड, टाइटन, थॉमस कुक, सो ये कुछ ऐसी company हैं जिन्होंने नया 52 week high बनाया ह अब बात करते हैं कि ग्लोबल पैरामेटर्स की जो मार्केट क्लोजियर ट्रैक करता है, तो US का 10 years जो bond yield है, वो 4.4 के आसपास maintained है, ज्यादा हमने वहाँ पे हल चल नहीं देखी है, ब्रेंड कुरूड 77 डॉलर पर बैरल के पास गया था पिछले सब्ता में, अब रिबाउंड होकरके 83 डॉलर पर बैरल के आसपास ट्रेड हो रहा है, और रीजन यह है कि OPEC प्लस ये सोच रहे हैं कि आगे production कर सकते हैं, तो एक थोड़ा सा negative है ये basically oil prices के लिए, जहां तक भ है वो लाजली steady रहा है, 103.4 के आसपास ट्रेड हो रहा है, as compared to 103.5 जो कल के दिनर में देखा था, जिबकि US Wix और India Wix लाजली रहे हैं, जहां पर US Wix की बात है तो वो 0.4% नीचे जाकर के 13.3 पर बंद हुआ है, वहीं पर India Wix 0.7% उपर बंद होकर के 12.2 के आसपास close हो रहा है, अब बात करते हैं, US market में कल क्या हुआ, और Asian market क्या लग रहे हैं आज के दिन, तो US market कल जो है, पांच दिन के जो rally थी, उन्हों को उन्होंने snap किया और ये नीचे बंद हुआ है, जहां पर डॉज जोंस, 63.5 नीचे बंद हुआ, महीं पर नासद्यक और SNP में करीब 0.6% और 0.2% की हमने गिरावाट देखी, और US market में गिरावाट की वज़ा ये रही है, कि जो US federal की जो पिछली बैठक का जो मेनेट्स आया था, उसमें ये इंडिकेशन है कि आगे चलकर के monetary tightening जो है, मेंटेन होगी, rate cut का ऐसे कोई इंडिकेशन नहीं है, तो ये थोड़ा सा market के लिए disappointing था, जो कि market उमीद कर रहा था कि शायद अगले साल जो है early, मतलब जून के आसपा से पहले थोड़ा rate cut की तब उमीद हो सकती है, लेकिन ऐसा fed minutes meeting में ऐसा कुछ था नहीं, तो इसलिए जो है US market का थोड़ा था नीजे बंद हुआ, European market की बात करों, तो भी largely flat to negative zone में ही बंद हुए हैं, जबकि Asian market जो है थोड़े से mixed trend शो कर रहे हैं, जो कि largely negative bias के तरफ इचारा कर रहा है, और अगर मैं gift nifty की बात करूं, तो अगर मैं nifty future सब में compare करेंगे gift nifty level को, तो करीब 15-16 point जो है उपर या green shade में opening होते हुए हम देख रहे हैं, आज के बाजार में, तो उ market largely जो है stock specific रहने की उम्मीद है, आई अब बात कर लेते हैं, कुछ ऐसे stock जो आज के trade में focus रहने वाले हैं, तो पहला reliance industries जहां पे company ने कहा है कि करीब 20,000 क्रोड रुपए वो investment करेंगी बेस बेंगॉल में अगले तीन साल में, तो ये neutral to positive है company के लिए medium term में, TCS focus रहने वाला है, जहां पे TCS, जहां पे US के Supreme Court ने company के petition को reject कर दिया है, और ये case जो है करीब 140 million dollar का damages का case है, जो intellectual property right के violation को लेकर के है, जो TCS का case जो है epic system के साथ में चल रहा था, तो previous court wordy को TCS ने जो है appeal किया था Supreme Court में, जो वहां से भी उनको थोड़ा सा जटका लगा है, तो 140 million dollar में उन्होंने कुछ provision अलड़ी कर दिया है, और बाकी का 125 million dollar जो है इस company को provision करना पड़ेगा, जब उनके quarter 3 के result आएंगे, तो ये थोड़ा सा negative है TCS के लिए, मारूती फोकस में रहने वाला है, जहाँ पर company ने कहा है कि वो सुजिप की मिटर कॉपरिशन को 1.23 क्रोड शेयर जो अब प्रेफरेंशल बैसे इस पर इशू करने वाले हैं, तो ये नीटल नीज है मारूती के लिए, जिए फिनेंशल ने कुछ रिपोर्ट को डिनाय किया है कि उन्होंने कोई बॉर्ड इशू किया है, तो ये उतना significant news नहीं है, ये neutral news है जिए फिनेंशल के लिए, केसी इंटरनाशनल को अलग-अलग प्लाइंट से एक हजार पांच क्रोड रुपय का ओर्डर मिला है, तो ये positive हज केसी इंटरनाशनल के लिए long term में, टैक्समो रेल इंजिनरिंग फोकें में रहने वाला है, जहां पर कंपनी के बॉर्ड ने QIP के लिए approval दे दिया है, और जिस प्राइस पर इशू करेंगे, वो है 136 रुपीस पर शेर, जो की कलके closing से करीम 9% discount पर है, तो ये neutral to positive है, टैक्समो रेल के लिए, बीपीसील की बोर्ड बेटक होने वाली है 29 नमबर को जहां पर वो इंटरिम डिवडन को जो है, वो कल्सिटर करने वाले हैं, तो एक positive है बीपीसील के लिए, वीपीसील के लिए, वीप्रो फोकस में रहने वाला है, जहां पर कंपनी ने NVIDIA के साथ में एक कॉलाबरेशन को है एक हिमाचल में और एक उतराखन में, तो यह थोड़ा सा positive है long term में genius power के लिए, GMR power and urban infrastructure भी फोकस पर रहने वाला है, जहां पर कंपनी ने उनकी सबसेडरी में करीब 29 परसंट का additional stake acquire किया है, 28.5 million dollar की deal के साथ में, और अभी जो उनका stake है वो इस कंपनी में वो बढ़ करके 87% हो गया, so neutral to positive है, GMR, power and urban infra के लिए, आई अब बात करते हैं primary market के लिए, तो primary market में चार आज कंपनीया खुल रहे हैं, सबस्क्रिप्शन के लिए, जिनके IPOs ओपन हो रहे हैं, तो पहला Tata Technologies Limited, इस पे हमारा buy rating है, subscribe rating है, और यह price band 475 से 500 के बीच में इसका price band है, और कंपनी कर 1000 क्रोड रुपए रेस करने वाली है, valuation काफी attractive है, हमें लगता है कि investor को subscribe परना चाहिए, fed bank financials भी focus में रहने वाला है, इसका IPO पर मेरा subscription के लिए, और कंपनी करीब 1000 क्रोड के आसपास पैसा रेस कर रही है, जिसमें 600 क्रोड रुपए और बाकी का offer for sale है, 133-140 का price band है, कंपनी कंपनी ने अल्यडी करीब 330 क्रोड रुपए रेस कर लिया है, थ्रूँ एंगर इंवेस्टर, तो fed bank, flare writing का IPO भी आजी खुल रहा है, price band 288-304 के बीच में है, और यहां पर कंपनी करीब 292 क्रोड रुपए फ्रेश इशू और 301 क्रोड रुपए offer for sale के जरी ज़री FMCG और pharmaceuticals में, तो यह काफी उनिक कंपनी है, इसका IPO भी उपन हो रहा है, 160-179 रुपीज पर share का price band है, और यह करीब 500 क्रोड रुपए का issue size है, तो fed bank, financials और Tata Technologies में हमारा already subscribe rating है, बाकी दो कंपनीओं पर हम नोट बनाएंगे और यह report हमारा website पर भी available होगा, आगे चल करके, आगे बात कर लेते हैं, कुछ कंपनी यहां जहां पर insider trade हुआ है, तो link limited और पैसल और digital दोनों ही कंपनीओं में, प्रमोंटर ने open market से small quantities जो है वो बाय की हु कुछ कंपनी हैं, शौर्ट टर्म एसम ट्रेड में मूफ की हैं कल के सेशन में, तो वैभा ग्लोबल जेम्स, टाटा इन्वस्मेंट कॉपरेशन, टेक्नो लेक्ट्रिक एंजिनिंग, यह कुछ कंपनी हैं, जो शौर्ट टर्म एसम फ्रेमवाप में गई हैं, तो थोड़ा स नेगेटिव हो सकता इंग कंपनीज के लिए, तो दोस्तों, अगर मैं समराइज करूँ, तो ग्लोबल की हुए थोड़ा नीटल टो नेगेटिव है, और उमीद करते हैं कि एक कौशिस ट्रेड देखनों के मिलेगा आज के सेशन में, हाला कि जो ओवराल स्टॉक स्पैस्प to market risks, read all the related documents carefully before investing.